नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं CHSL के 16 अक्टूबर के nd Shift के मैथ्स के क्वेश्चंस की, जिसमें अब हम डीआई भी कर रहे हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डीआई की कंपाइल्ड वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अलग से भी, जिसमें हम 36 शिफ्ट के सारे डीआई के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। और इससे पहले 12 अक्टूबर, 13 अक्टूबर, 14, 15 और 16 के फर्स्ट शिफ्ट तक के सारे क्वेश्चंस आपको मिल चुके होंगे। तो I hope आपने सारे देख भी लिए होंगे और प्लेलिस्ट चेक भी कर ली होगी। अगर आपने नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी हर शिफ्ट के हर मतलब वीडियो की, तो वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप देख सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आपका कोई पर्सनल डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, ये आप इंस्टाग्राम आईडी देख सकते हैं वहाँ पे। और अगर आपको कोई ऐसा डाउट है जो ग्रुप डिस्कशन करना पड़ेगा, उसके लिए टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको और वहाँ पे आप अपने डाउट भी डिस्कस कर सकते हैं। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आएगी लाइक कर देना, चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना, ये हर वीडियो में कहता हूँ, करते नहीं हो। चलो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। कहा गया पहला क्वेश्चन डीआई का है, कहा गया study the following graph and answer the question based on graph. कहा गया how many teachers are aged 45 years or more but less than 55 years, 50 years. कहा गया कितने टीचर्स ऐसे हैं जो 45 साल से ज़्यादा के हैं लेकिन 50 से कम के हैं, ठीक है। आपको ये एज दी गई है, इधर इधर नंबर ऑफ टीचर्स दिया गया है। आप अगर देख पा रहे हो तो 45 से 50 के बीच में कितने टीचर्स हैं, 5 टीचर्स, यही पूछा गया था। तो इस लेवल की डीआई आ रही है। अगला प्रश्न देखिएगा, मोबाइल फ़ोन खरीदने से बेचने से रिलेटेड है। कहा गया ये mobile phone was sold for three one five double zero after giving two successive discounts of 30% and 10%। What was the market price. आपसे कहा गया 30% और 10% का सक्सेसिव डिस्काउंट दिया गया, तो रिजल्टेंट सबसे पहले निकाल लो। 30 और 10% का सक्सेसिव कितना हो जाएगा, 30 10 40 माइनस 3, क्योंकि एक्स और वाई परसेंट का सक्सेसिव होता है, x plus y minus x y by hundred, तो ये हो जाएगा 30 प्लस 10 माइनस 30 गुणे दस बटे सौ, यानी कि 40 माइनस 3, यानी ये हो गया 37। यानी 37% डिस्काउंट के बाद कोई फ़ोन 315 डुअल जीरो का बिकता है। आपको पता है कोई चीज़ अगर 100 की है उस पर 63% का मतलब 37% का डिस्काउंट देंगे वो 63 की बिकेगी, और 63 बराबर दिया गया है 315 डुअल जीरो। अगर तिरसठ तीन सौ पंद्रह डुअल जीरो है तो एक बराबर कितना हो जाएगा, 500, यानी मार्केट प्राइस कितनी हो जाएगी, यानी कि 100 गुणे 500, यानी कि 50,000, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं, या आप ऐसे कर सकते थे कि मार्केट प्राइस जो भी होगी उस पर 30% का डिस्काउंट, यानी इसके 7/10 में बिका, और 10% का डिस्काउंट यानी कि इसके 9/10 में बिका, और ये बराबर आपको दिया गया है 315 डुअल जीरो, सात नौ तिरसठ पंजे पाँच सौ आ गया, दो जीरो बढ़ा दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो कई बार क्वेश्चन को बेसिक से करने पे इजीली कर सकते हैं और हम लोग ट्रिक करने चले जाते हैं सक्सेसिव का ये सब, तो उससे समय लग जाता है। कहा गया कि given that two power twenty plus one is completely divisible by a whole number, which of the following is completely divisible by the same number. कहा गया कि जो 2 के पावर 20 प्लस 1 है वो किसी एक नंबर से कंप्लीटली डिविजिबल है। आपसे कहा गया कौन सी ऐसी संख्या होगी जो उसी नंबर से डिविजिबल होगी। अब देखिएगा, आपसे अगर कहा जाए कि 15 कोई ऐसी संख्या है जो किसी एक संख्या 5 से डिविजिबल होती है, तो आपसे कहा जाए कोई एक और संख्या बताओ जो 5 से डिविजिबल हो, तो आप कहेंगे 15 के टेबल की जितनी संख्याएं होंगी वो 5 से कटेंगी। क्यों? क्योंकि आपको पता है 15 5 से कटता है। इसका मतलब 2 के पावर 20 प्लस 1 के टेबल की जो भी संख्याएं होंगी वो किससे कटेंगी, जिस संख्या से 2 के पावर 20 प्लस 1 कट रहा है। अब आपको देखना है कौन सी संख्या 2 के पावर 20 प्लस 1 से कट रही है। आपको पता होगा 2 के पावर 20 प्लस 1, 2 के पावर 20 को x मानो, इसको मानो y, ठीक है। आपको पता होगा कि 2 के पावर 60 प्लस 1 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 के पावर 20 का क्यूब, ठीक है, और प्लस 1 का क्यूब, प्लस 1 का क्यूब, यानी ये लिखा हुआ है x cube plus y cube. आपको पता होगा कि x प्लस वाई से x power n plus y power n हमेशा डिविजिबल होता है अगर n ऑड हो, यानी आपको दिख रहा होगा n क्या है यहाँ पे तीन, तीन क्या है ऑड, यानी कि x power n plus a power n is always divisible by x plus a in case n is odd. यानी n अगर ऑड हो यानी कि विषम हो तो आपका x प्लस ए से हमेशा कटता है, यानी दो हज़ार दो के पावर बीस प्लस एक से ऑलवेज कटेगा क्या, दो के पावर साठ प्लस एक। क्यों? क्योंकि आपको पता है दो के पावर बीस के पावर तीन लग रहा है जो कि ऑड है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया the volume of the water in two tanks A and B is in the ratio of six is to five. The volume of water in tank A is increased by 30%. By what percent should the volume of water in tank B be increased so that both the tanks have the same volume of water? कहा गया दो टैंक हैं ए और बी, ठीक है। कहा गया जिसमें वाटर का वॉल्यूम जो है वो छः और पाँच है, यानी यहाँ पे छः है यहाँ पे पाँच है। कहा गया पहले टैंक टैंक में तीस परसेंट बढ़ाया गया, छः का तीस परसेंट यानी एक दशमलव आठ बढ़ाया गया, यानी ये सात दशमलव आठ हो गया। तो कहा गया दूसरे टैंक को कितना बढ़ाया जाए, दूसरे टैंक में पानी को कितना बढ़ाया जाए ताकि ये भी सात पॉइंट आठ हो जाए। आप कहेंगे पाँच से सात पॉइंट आठ जाना है, यानी कितना बढ़ाना पड़ेगा दो दशमलव आठ, और दो दशमलव आठ पाँच का कितना परसेंट है, आप कहेंगे दो दशमलव आठ बटे पाँच गुणे सौ, यानी कि दो दशमलव आठ गुणे बीस, यानी छप्पन परसेंट हो जाएगा। कहा गया the volume of a tank is seventy two cubic metres, water is poured into it at the rate of 60 liters per minute, how much time will it take to fill the tank? कहा गया कि बहत्तर क्यूबिक मीटर किसी टैंक का वॉल्यूम है। आपको पता होगा एक मीटर क्यूब बराबर होता है कितना, एक मीटर क्यूब बराबर होता है एक हज़ार लीटर। यानी आपसे अगर कहे कोई कि एक बाई एक बाई एक की कोई टंकी है तो उसमें कितना पानी आएगा, आप कहेंगे एक हज़ार लीटर। अगर किसी टैंक का वॉल्यूम बहत्तर क्यूबिक मीटर है, इसका मतलब बहत्तर मीटर क्यूब है, यानी ये बहत्तर हज़ार लीटर इसमें पानी आता है, ठीक है। आपको पता है बहत्तर हज़ार लीटर भरना है और एक मिनट में हम साठ लीटर भरते हैं तो कितना समय लगेगा, बहत्तर हज़ार बटे साठ, यानी ये कटा, यानी आपको बारह सौ मिनट लगना है।
बारह सौ मिनट घंटे में कितने के बराबर होते हैं, साठ से डिवाइड कर दो, साठ बीस घंटे आ जाएंगे। ये प्रश्न देखो, कहा गया on which day the production was one by fifth of the total production. आपसे कहा गया किस दिन जो प्रोडक्शन था वो वन फिफ्थ था टोटल प्रोडक्शन का। आप पहले टोटल प्रोडक्शन निकालो, ये मंडे को दिया गया, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday को, तो आप जोड़ेंगे तो ये पैंसठ और साठ एक सौ पच्चीस, पाँच एक सौ तीस, एक सौ सत्तर, दो सौ बीस, दो सौ पचास, यानी कि दो सौ पचास टोटल प्रोडक्शन है, ठीक है। और कहा गया एक बटे पाँचवा हिस्सा होना चाहिए, दो सौ पचास का एक बटे पाँचवा हिस्सा यानी पचास यहाँ पे दिख रहा है फ्राइडे को, तो आपका आंसर हो गया फ्राइडे। कहा गया इसकी वैल्यू निकालो, sine twenty cos seventy plus sine seventy cos twenty. इसको दो तरीके से किया जा सकता है, आप ट्वेंटी को हर जगह सेवेंटी में बदल लो या सेवेंटी को ट्वेंटी में बदल लो। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ साइन ट्वेंटी है, कॉस सेवेंटी बराबर कॉस नाइन्टी माइनस ट्वेंटी, यानी ये भी साइन ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ट्वेंटी, ऐसे ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर ट्वेंटी, जिसकी value sine square twenty plus cos square twenty one हो जाएगा। या आप ऐसे सोच सकते हो कि sine A cos B plus cos A sine B, ये ए मानिए ये बी मानिए, तो आपको दिख रहा होगा sine A cos B plus cos A sine B, जो कि होता है क्या है साइन ए प्लस बी, यानी साइन ट्वेंटी प्लस सेवेंटी यानी साइन नाइन्टी, जिसकी वैल्यू वन हो जाएगी। कहा गया in the circle of in a circle of radius ten centimetre P Q and R S are two parallel chords of length 16 centimetre and 12 centimetre. एक सर्किल है जिसमें 16 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर की दो जीवाएं हैं। अगर what is the distance between the chords if they are on opposite sides of the centre, यानी कि वो अपोजिट साइड पे है, उनके बीच की दूरी निकालनी है। आपको पता है अगर ये पैरेलल हैं तो जो लंब इस पे पड़ेगा वही लंब इस पे भी पड़ जाएगा। यानी आपसे कहा गया कि ये रेडियस टेन दी गई है, ये टेन है, एक की लंबाई सोलह है यानी ये आठ, तो ये छः हो जाएगा। सिमिलरली ये दस है, ये आपका बारह था तो ये आधा छः हो जाएगा, तो ये आठ हो जाएगा, दोनों के बीच की दूरी तो आठ छः जुड़ के चौदह हो जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न देखिएगा, ऐसा प्रश्न हमने किसी शिफ्ट में किया भी है। अगर in the given figure A P is perpendicular to B C, हमने मान लिया, and A Q is the bisector of angle A, A Q जो है वो एंगल ए का बाइसेक्टर है। कहा गया एंगल पी क्यू ए की वैल्यू निकालनी है, पी क्यू ए की वैल्यू निकालनी है। अब आप देखिए ये साठ है, ये तीस है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, या ऐसे देखिए जो आपका ए क्यू है वो बाइसेक्टर है एंगल ए का। हम्म अब देखिए पूरा कितना है, नब्बे है। अगर ए क्यू ए का बाइसेक्टर है यानी ये हो गया पैंतालीस। और आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है एंगल पी क्यू ए की वैल्यू। आपको पता है पूरा नब्बे था तो ये पैंतालीस हो गया, और जो आपका पी क्यू ए है वो ट्रायंगल ए क्यू सी का एक्सटीरियर एंगल है जो कि इंटीरियर एंगल्स के सम के बराबर होगा, यानी कि ए क्यू ए की वैल्यू हो जाएगी पैंतालीस प्लस तीस यानी पचहत्तर अंश। कहा गया Salma buys an article, Salma जो है आर्टिकल खरीदती है और 810 की मतलब 810 रुपए का बेच देती है। कहा गया सी लॉसेस टेन परसेंट, यानी कि उसका लॉस लॉस कितने का होता है टेन परसेंट का। आपसे कहा गया कि कितने पे बेचे फोर परसेंट का प्रॉफिट हो। आपको पता है अगर दस परसेंट लॉस पे यानी कि नाइन्टी परसेंट की बिक्री होगी वस्तु, नाइन्टी परसेंट बराबर दिया गया आठ सौ दस, यानी कि एक परसेंट बराबर नौ, यानी वस्तु का क्रय मूल्य हो गया नौ सौ। अब आपसे कहा गया चार परसेंट का लाभ चाहिए तो नौ सौ का चार परसेंट छत्तीस और चाहिए, यानी उसे कितने में बेचना पड़ेगा नौ सौ छत्तीस में।
कहा गया A and B separately can build a wall in 12 and 16 days. A 12 दिन में कोई दीवार बना सकता है और बी 16 दिन में बना सकता है, ठीक है। और जितना ज़्यादा लाइक वाइक करोगे उतनी जल्दी ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। कहा गया अगर वो अल्टरनेटिवली एक एक दिन कार्य करें ए से स्टार्ट करते हुए तो कितने दिन में दीवार बन जाएगी। अब 12 16 का एलसीएम लो, सीधे दिख रहा होगा 48, यानी ए एक दिन में करता है 4, बी एक दिन में करता है 3 कार्य। करना कितना है 48। अब पता है अगर अल्टरनेट डे पे करने जाएंगे तो पहले ए करेगा एक दिन, फिर करेगा बी, यानी ए एक दिन करेगा तो 4 काम हो जाएगा, फिर बी एक दिन करेगा 3 काम हो जाएगा, यानी 2 दिन में अगर हम बात करें तो 7 कार्य हो रहा है, 7 यूनिट। अगर 2 दिन में 7 यूनिट हो रहा है तो हम कह सकते हैं 12 दिन में कितना हो जाएगा, 42 यूनिट हो जाएगा। 12 दिन में 42 यूनिट, अरे 2 दिन में 7 तो 12 दिन में 42। 13वें दिन कौन जाएगा, विषम संख्या वाले दिन ए जाता है तो ए, ए जाएगा जो कि 4 यूनिट कराएगा, यानी 13 दिन में 46 हो जाएगा। अब आपको पता है कार्य था टोटल 48, 46 हो चुका है, यानी 2 करना है और जाएगा कौन, बी, तो वो 2/3 दिन और लेगा, यानी आपको पता है कि पूरा 48 होने के लिए 2/3 दिन और लगने हैं। किस किस में जोड़ेंगे, 13 दिन 46 यूनिट के लिए और 2 यूनिट के लिए 2/3 दिन, तो टोटल कितने लगे, 13 2/3 दिन। कहा गया कि कौन सी संख्या जोड़ी जाए 8, 13, 26 और 40 में इस प्रकार से कि ये जो नंबर आए, मतलब नंबर बन के आए, 8 में जोड़े एक्स, 13 में जोड़े एक्स, 26 में जोड़े एक्स, 40 में जोड़े एक्स, तो जो चारों संख्याएं बन रही है वो प्रोपोर्शन में हो। आप कहिए सर 8 में एक्स जोड़ा और 13 में हमने एक्स जोड़ा और 26 में भी एक्स जोड़ा क्योंकि इसके साथ भी सेम बर्ताव करना है, और 40 के साथ भी एक्स जोड़ा, और आपने कहा ये दोनों प्रोपोर्शन में है, मतलब ये प्रोपोर्शन में है, यानी आप कह सकते हैं ये बटे ये, ऐसे कह सकते हैं ये बटे ये बराबर ये बटे ये, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे कि x की वैल्यू क्या होगी। अब आप देखो x की वैल्यू निकालने के दो तरीके हैं। एक बार अंश में से हर को जोड़िए तो हो जाएगा 21 प्लस टू एक्स डिवाइडेड बाई हर में से अंश को घटाइए, यानी ये 5 हो जाएगा। सिमिलरली इधर भी यही करिए तो ये हो जाएगा छाछठ plus two x divided by चालीस में से छब्बीस घटेगा चौदह। अब सॉल्व कर लीजिए, यानी आपका होगा इधर चौदह दूना अट्ठाईस और दस एक्स इधर, यानी अट्ठारह एक्स बराबर तीन सौ तीस माइनस, अरे छाछठ पंचे तीन सौ तीस माइनस कितना हो जाएगा दो सौ चौरानबे, यानी कि अट्ठारह एक्स बराबर छत्तीस, यानी एक्स की वैल्यू दो हो गई, ठीक है। या आप ऐसे कर सकते थे, या आपको मैं एक तरीका और बताता हूँ। अगर ऐसा कुछ एक्सप्रेशन बन के आए तो आपको क्या करना है, अंतर लेना है दोनों साइड का, इधर का अंतर चौदह, इधर का अंतर पाँच। अब आपको क्या काम करना है, अगर इधर का अंतर चौदह दिख रहा है, इधर का अंतर पाँच दिख रहा है, तो इधर चौदह से गुणा करिए और इधर पाँच से गुणा करिए और सॉल्व कर लीजिए। तो चौदह से गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ बारह प्लस चौदह एक्स, बराबर पाँच का गुणा इधर करेंगे तो एक सौ तीस प्लस पाँच एक्स, यानी कि आपका हो गया nine x is equal to अट्ठारह, यानी एक्स की वैल्यू दो हो गई। तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं थी, कंपोनेंडो डिविडेंडो से आप बच जाते हैं। आपको क्या करना है, इधर अंतर लेना है, ये पाँच आया, इधर अंतर लिया चौदह आया, तो जिधर अंतर चौदह आया उधर पाँच से गुणा कर देंगे और जिधर पाँच आया उधर चौदह से गुणा करके अंश में बराबर कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी। या आप ऑप्शन से भी कर सकते थे, ऑप्शन रख के, लेकिन वो थोड़ा सा मुझे लगता है कि हिट एंड ट्रायल में थोड़ा समय लग जाता। कहा गया A x plus B Y किसका फैक्टर है। अब आपको पता है ये जो सेकंड ऑप्शन दिख रहा है वो A x plus B Y का होल स्क्वायर ही लिखा हुआ है, तो इसका तो फैक्टर ऑलवेज होगा ना। देखिए A square x square B y square y square और two A B into x y, तो ये A x plus B Y का होल स्क्वायर लिखा है, जिसका ऑलवेज फैक्टर होगा A x plus B Y. कहा गया एक ट्राइंगल जो है उसके एंगल्स थ्री फोर एट के रेशियो में है, तो आपसे कहा गया ट्राइंगल कैसा होगा, आठ चार बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बराबर दिया गया है एक सौ अस्सी, यानी एक बराबर कितना हो गया बारह, अगर एक बराबर बारह हो गया तो एक कोण छियानवे हो गया। अब आपको पता है अगर किसी त्रिभुज का एक भी कोण नब्बे से, मतलब एक कोण नब्बे से ऊपर हो जाता है तो कैसा हो जाता है, ऑब्ट्यूज एंगल, यानी अधिक कोण। काम खत्म। ये प्रश्न ये भी मैं ही करूं, चलो कर देता हूं। सिंप्लीफिकेशन का प्रश्न है, आपको सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करना होता है, तो यहाँ पे आठ में से एक घटेगा सात, सात तीन में से घटेगा माइनस चार, माइनस चार आगे माइनस लगा हुआ यानी ये इतने की वैल्यू बनेगी प्लस फोर, यहाँ पे माइनस माइनस फोर यानी कि ये भी प्लस फोर बनेगा। ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस से एक सौ इक्कीस में भाग करेंगे ये एक हो गया, और दस में से पूरा घटाना है तो दस में से चार चार आठ एक नौ घटाएंगे, आंसर एक हो गया। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं सर सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन क्यों करवाते हो? सिंप्लीफिकेशन इस वजह से करवाता हूँ, देखो आपको आता है लेकिन मैं कैसे करता हूँ वो आपको पता चल जाता है। हो सकता है आपके लिए ये मेथड अच्छी हो जो जिस मेथड से मैं करता हूँ, हो सकता है आपको ना समझ आए, हो सकता है आप उस दूसरे तरीके से मुझसे कम समय में करते हो, लेकिन बस मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि मैं ऐसे करता हूँ, ठीक है। कहा कि what was the percentage decline in the production from Friday to Saturday. Friday से सैटरडे कितना परसेंट घटा? पचास था फ्राइडे को, सैटरडे को तीस था, यानी कि ट्वेंटी का कमी आई, ट्वेंटी की, पचास पे ट्वेंटी यानी कि फोर्टी परसेंट की कमी आई, ठीक है। कहा गया tan four A is equal to cot A minus twenty, यहाँ पे थीटा जीरो, अब थीटा कहाँ से आ गया, यहाँ पे ए देना चाहिए, ठीक है। तो आपसे ए की वैल्यू पूछी गई, आपको पता होगा टेन ए बराबर कॉट बी कब होता है, जब मैं से एक साल से रटा रहा हूँ कि टेन ए बराबर कॉट बी तो ए प्लस बी बराबर बताओ नब्बे अंश, यानी ये हो गया नब्बे अंश। पाँच ए माइनस बीस बराबर नब्बे अंश, यानी पाँच ए बराबर एक सौ दस, ए की वैल्यू कितनी हो गई एक सौ दस बटे पाँच यानी कि बाईस अंश। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया एक प्लेयर जो है, यानी ये player has a certain average for fifteen innings, यानी कुछ एवरेज रहा होगा सर्टेन एवरेज। कहा गया सोलहवीं इनिंग में वो एक सौ बीस करता है जिससे उसका एवरेज छः बढ़ जाता है, तो कहा गया उसका नया एवरेज क्या होगा। आपको पता है कि 16 इनिंग्स में, सोलहवीं इनिंग में 120 करने पे उसका एवरेज कितना बढ़ जाता है, 6। 6 कितने पे बढ़ा होगा, कितनी इनिंग में 6 6 बढ़ा, 16, यानी कि 96 बढ़ गया। 96 ज़्यादा रहा होगा तभी 16 में बढ़ा। 96 औसत से अगर ये ज़्यादा रही होगी सोलहवें की इनिंग, मतलब सोलहवें इनिंग के रन अगर 96 ज़्यादा रहे होंगे औसत से, तभी सब पे 16 पे 6 6 का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। यानी कि 16 में जो 120 बने हैं वो 96 ज़्यादा है औसत से, यानी कि औसत कितना होगा 120 माइनस छियानवे यानी 24। अगर औ-, औसत 24 था, अब बढ़ गया 6, यानी अब कितना हो गया, 30 हो गया। ठीक है, 24 था, 6 बढ़ने के बाद कितना हो गया, 30 हो गया। तो ये तो बेसिक तरीका है, मतलब बेसिक तरीका आप बता दे रहा हूँ। आप मान लो 15 इनिंग का औसत एक्स था, तो कुल रन कितने थे, 15 एक्स, 120 इसमें जुड़ गया, तो अब औसत कितना हो गया, एक्स प्लस सिक्स, कितनी इनिंग का, 16 इनिंग का। रन बराबर कर दो, यानी यहाँ से 16 एक्स, यहाँ 15 एक्स, यानी एक्स बराबर आ जाएगा 120 माइनस छियानबे चौबीस, यानी एक्स 24 है, तो अभी एवरेज कितना है, एक्स प्लस सिक्स यानी 30। कुछ लोग मुझसे पूछ रहे हैं कौन सी टिप अभी, अ, कौन सी शिफ्ट अभी तक toughest थी, तो अभी तक मैंने सारी शिफ्ट तो सॉल्व नहीं करी, जो करी उनमें बताता रहता हूँ कौन सी एवरेज, कौन सी मॉडरेट, कौन सी टफ है। ठीक है, तो अभी मैं सारी शिफ्ट का तो नहीं बता सकता, लेकिन जो मैंने सॉल्व करवाया मेंस के लिए 13 अक्टूबर फर्स्ट सेकंड, 14 अक्टूबर सेकंड, ये शिफ्ट मस्ट है, और बाकी सारी शिफ्ट को आपको 10 से 12 मिनट में करने का ट्राई करना है, बाकी सारी एवरेज टू मॉडरेट है। कहा गया sine theta cos theta 2 हो तो sine square theta plus cos square theta क्या होगा। अब ये करवाऊँ, आपको पता है थीटा कितना हो गया 90, 1 1, आंसर 2। ये लो, कहा गया in how many years will a sum of 320 amounts to 405 if interest is compounded at 12.5% per annum. 320 रुपये 405 होने हैं, यानी कितना बढ़ना है, 85 बढ़ना है। ठीक है, और आपको पता है रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 12.5% पर एनम। या आप ऐसे कहें, छोड़ो ये सब, ये यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ है तो इतना क्या क्यों करना हमें। देखो आपको दिया गया 12.5% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से, आप 12.5% का मतलब अगर 8 होता तो भी 9 हो जाता, ठीक है, 8 होता तो 9 हो जाता, 8 रुपये अगर होता तो उस पर 12.5% इंटरेस्ट मिलता, तो एक साल बाद वो कितने का हो जाता, 9 हो जाता। अब आपसे कहा गया कि पहले सम था 320, अभी हो गया 405, 5 से काट दो तो ये 64 लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है 81। आपको पता है 64 8 के पावर कितना आएगा, 2, ऐसे 81 आठ के पावर, 9 के पावर कितना आएगा, 2, यानी समय कितना लगेगा, 2 वर्ष। मेरे कहने का मतलब समझ रहे हो, यानी आप कहेंगे 320 into one plus R by hundred यानी one plus one by eight यानी nine by eight power N, N वर्षों में अगर 405 होता है तो ये आपका लिखा हुआ है 81, ये लिखा हुआ है 64, यानी ये बटे चौंसठ हो जाएगा, नौ बटे आठ पावर एन बराबर इक्यासी बटे चौंसठ, तो एन बराबर कितना हो जाएगा, 2। कहा गया कि जो फिगर दिख रहा है यानी कि in the given figure P Q R S एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। आपसे कहा गया पी क्यू आर की वैल्यू क्या होगी अगर पी क्यू एस आर के पैरेलल है। देखो पी क्यू पैरेलल है एस आर के, ठीक है। आपसे पूछा गया किसकी वैल्यू, पी क्यू आर के। आपको पता है अगर 110 है तो ये 70 हो जाएगा, और अगर ये सत्तर है तो आप ऐसे बढ़ा दीजिए तो ये भी सत्तर हो जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा। या आप ऐसे कह सकते थे ये ट्रेपेजियम बन जाएगा, तो अगर ये एक सौ दस है तो ये भी एक सौ दस हो जाएगा। बात खत्म। कहा गया what percentage of the total number of teachers are age less than forty five years, कितने प्रतिशत ऐसे टीचर्स हैं जो पैंतालीस से कम आयु के हैं। पैंतालीस यहाँ पे है, टोटल पहले काउंट कर लो, पाँच दो सात तीन दस छः सोलह पाँच इक्कीस चार पच्चीस, पच्चीस टोटल है। पैंतालीस से कम वाले कितने हैं, दो तीन पाँच छः ग्यारह पाँच सोलह चार बीस, पच्चीस टोटल है, जिसमें से बीस पैंतालीस से कम के हैं, यानी पच्चीस अट्ठे अस्सी परसेंट है जो किससे पैंतालीस से कम है। अब इससे खतरनाक प्रश्न क्या होगा, कहा गया two x minus three y किसका फैक्टर है। आप अगर यहाँ पे देख पा रहे हो तो ये लिखा हुआ है four x square plus nine y square minus twelve x y, यानी two x minus three y का होल स्क्वायर, ये लिखा हुआ two x minus three y का whole square plus two x minus three y. आपको पता होता है कि एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का फैक्टर ऑलवेज क्या होगा, एक्स होगा, यानी कि x जो है वो ऑलवेज फैक्टर होगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का। सिमिलरली अगर इसको x से जूम करें तो capital X x square plus x का फैक्टर होगा, यानी इसका factor two x minus three y होगा। अच्छा ऐसे भी कर सकते हैं, या आप ऐसे कर सकते थे एक्स आ, क्या कर सकते थे, x की वैल्यू पुट करके कर सकते थे, जैसे टू एक्स बराबर थ्री वाई पुट कर लेते, यानी टू एक्स बराबर थ्री वाई अगर पुट करते, या हम कह सकते थे कि टू एक्स बराबर थ्री वाई अगर पुट करते तब तो गड़बड़ हो जाता। आप क्या काम करते, हम्म, ये अगर फैक्टर होगा इसे डिवाइड करते रिमाइंडर जीरो आ जाता, वही वाली बात है, रिमाइंडर जीरो वाली जीरो अगर आ जाता तो इसका फैक्टर होता। या और इसका क्या तरीका हो सकता है, अभी मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है, अगर अगली शिफ्ट में कहीं क्वेश्चन इस तरह का दिखता है तो मैं अगला तरीका बताऊंगा, अभी दिमाग में ही नहीं आ रहा है अचानक से। कहा गया दो ट्रेन हैं जो स्टार्ट करती हैं सेम टाइम पे, ए और बी से 1800 किलोमीटर दूरी पे है, यानी ये 1800 किलोमीटर दूरी पे है, ए ये वाला पॉइंट है, बी ये वाला पॉइंट है, ठीक है। एक चौवालीस के स्पीड से चलती है, एक छियालीस के स्पीड से चलती है, यानी दोनों अगर एक दूसरे की तरफ चलती हैं तो स्पीड कितनी हो जाएगी, रिलेटिव स्पीड चौवालीस छियालीस नब्बे, अट्ठारह सौ चलना है, बीस घंटे बाद मिलेंगे, यानी बीस घंटे बाद ये ए से आठ सौ अस्सी दूरी होगी और इससे नौ सौ बीस दूरी होगी। अब आपसे पूछा क्या गया है कि कितनी दूरी पे मिलेंगी, तो ए से आप कह सकते हैं आठ सौ अस्सी, क्योंकि चौवालीस की स्पीड से बीस घंटे में आठ सौ अस्सी चलेगी, छियालीस की स्पीड से बीस घंटे में नौ सौ बीस चलेगी। कठिनेस्ट प्रश्न है, यानी toughest प्रश्न है इस शिफ्ट का, और इसको हम टफ बना के करते हैं। कहा गया एक स्क्वायर पार्क की जो एरिया है वह sixteen x square plus eight x plus one है। आपसे लेंथ ऑफ पार्क पूछी गई, स्क्वायर है तो लेंथ और विड्थ बराबर होगी, यानी एरिया अगर है तो ए का स्क्वायर होता है, अगर साइड ए हो तो एरिया बराबर होता है ए का स्क्वायर। ये बराबर दिया गया sixteen x square plus eight x plus one, sixteen x square को फोर एक्स का होल स्क्वायर लिखते हैं, प्लस वन को वन का स्क्वायर लिखते हैं, प्लस एट एक्स को two into four x plus into one लिखते हैं। इसको मैं एकदम डिटेल में समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। इसको हम एम एज्यूम करते हैं, इसको एन एज्यूम करते हैं। समझ रहे हो मुन्ना कि एम बराबर फोर एक्स, एन बराबर एक। यहाँ पे लिखा है एम, यहाँ पे लिखा है N. M square plus N square plus two M N. आपको पता होगा कि ए प्लस नहीं, आपको कैसे पता होगा, मैं समझा रहा हूँ ना। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square plus two A B. A की जगह पे एम, बी की जगह पे एन, यानी ये लिखा हुआ है M square plus N square plus two M N, जो कि होता है एम प्लस एन का होल स्क्वायर। अब एम की वैल्यू क्या है, फोर एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर बराबर फोर एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो आप स्क्वायर स्क्वायर काट सकते हैं। काटने का मतलब ये हुआ कि अगर ए का स्क्वायर करेंगे और बी का स्क्वायर करेंगे, दोनों बराबर हैं, तो आपको पता होना चाहिए ए बराबर बी, यानी ए बराबर हो गया four x plus one. A हमने माना था लेंथ को, तो लेंथ बराबर आ गई four x plus one unit. अब इतना बेसिक से अगर आपको सीखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इतने भी बेसिक से मैं करवा सकता हूँ, ठीक है। और I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए ना पसंद आए लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वो मस्ट है, ठीक है। और, और क्या, बस भूल, सब भूल गया। All the best for your all coming exams.